नमस्कार दोस्तों, B.ED D.EL.ED वालों के लिए सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट था वो जजमेंट आज आ गया है फाइनली। तो क्या है वो जजमेंट, और अब B.ED वाले ऐसे स्टूडेंट जो 3500 की संख्या में हैं और जिनका चयन हो गया था वो स्टूडेंट सीधे सीधे अब बाहर हो जाएंगे। तो उनको क्या करना चाहिए, उनके पास क्या क्या ऑप्शन है? तो उनके पास तीन ऑप्शन है टोटल। उन तीन ऑप्शन के बारे में आज की वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं फिर। तो आप सबने ये न्यूज़ में देखा होगा कि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आ गया है और सुप्रीम कोर्ट ने सीधे सीधे ये कह दिया है कि वो B.ED वाले जो सहायक शिक्षक के पद पे जिनका चयन हुआ था वो अब एलिजिबल नहीं रहेंगे। ये सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ कह दिया है और ये केस को, इस केस को क्लोज कर दिया है टोटल कंप्लीटली। से ये आप सुधांशु धुलिया और पंकज मित्तल जज थे, सो हैं सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने ये जजमेंट दिया है। D.ED वाले इससे काफ़ी खुश हैं और B.ED वाले इससे काफ़ी नाराज़ हैं। तो क्योंकि 3500 स्टूडेंट जिनका सिलेक्शन हो गया था पिछले साल छत्तीसगढ़ में, वो स्टूडेंट का अब सीधे सीधे तरीके से उनको निकालना पड़ेगा, ऐसी संभावना नज़र आ रही है। तो अब देखिए आप कि उनको क्या करना चाहिए अब। तो तीन तरीके हैं उनके पास। पहला तो ये कि वो रिव्यू पिटीशन दायर कर सकते हैं सुप्रीम कोर्ट में। हालांकि इसके चांसेस कम है कि सुप्रीम कोर्ट अपना डिसीजन बदल दे, लेकिन फिर भी एक ऑप्शन है कि रिव्यू पिटीशन वो दायर कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन ये है कि वो स्टूडेंट स्टेट गवर्नमेंट से मांग कर सकते हैं कि स्टेट गवर्नमेंट जो है, क्योंकि ये गलती जो थी वो अभ्यर्थियों की नहीं थी, ये गलती स्टेट गवर्नमेंट की थी, तत्कालीन गवर्नमेंट की, कि उन्होंने नोटिफिकेशन में स्टूडेंट को एलिजिबल किया था कि भाई प्राइमरी टीचर के लिए भी जहां सिर्फ D.ED फॉर्म भर सकते हैं D.EL.ED वाले, वहां पर B.ED वाले भी फॉर्म भर सकते हैं। ये उनके नोटिफिकेशन में भी, मतलब कि उन्होंने ही अलाउ किया था। इसके कारण से स्टूडेंट ने फॉर्म भरा, स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, अपनी मेहनत से एग्जाम क्रैक भी किया, अभी पोस्टेड भी हैं। अगर वहां पर एलिजिबिलिटी नहीं होती, अगर वहां पर अप्लाई अलाउ नहीं करती स्टेट गवर्नमेंट, तो स्टूडेंट फॉर्म नहीं भरते। तो यहां पर स्टूडेंट की गलती नहीं है, यहां पर सिस्टम की गलतियों का खामियाजा स्टूडेंट को भुगतना पड़ रहा है। तो जब स्टूडेंट अपनी गलतियों का खामियाजा भुगतता है तो उसको कम दुख होता है, लेकिन अगर सिस्टम की गलतियों का परिणाम अगर स्टूडेंट को भुगतना पड़े तो वहां पर दुख ज़्यादा होता है। इसलिए B.ED वालों बहुत परेशान हैं, क्योंकि वो लगा लुगाया नौकरी उनका छूटने वाला है। क्यों? बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जिनकी शादी लग गई थी उस नौकरी के कारण, बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने लोन ले लिया था काफ़ी सारा उसके कारण, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे थे जिन्होंने बहुत सारी कई अपनी लाइबिलिटीज़ बढ़ा ली थी उस नौकरी के एवज में। उनका क्या होगा अब? तो दूसरा ऑप्शन ये है कि वो स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर पूरी तरीके से है कि उनको उस जॉब से तो निकाल सकती है, लेकिन दूसरे जॉब में भी अटैच कर सकती है। तो उसके पास, स्टेट गवर्नमेंट के पास ये ऑप्शन रहेगा, क्योंकि बहुत बड़ी संख्या में ऐसे स्टूडेंट हैं और वो गलती स्टेट गवर्नमेंट की है, किसकी, स्टूडेंट की नहीं है। तो आप अपनी मांग को सही तरीके से स्टेट गवर्नमेंट के पास रखेंगे तो हो सकता है मान जाए। तो ये एक ऑप्शन है। तीसरा ऑप्शन ये है कि आप रिज्यूम करिए, जो हो गया उसको आपको भूलना पड़ेगा।
जो आपने तैयारी की है, या तो एक तरीका है कि आप उसी को पकड़ के बैठे रहेंगे, ये दो ऑप्शन तो करना ही है जो शुरू के दो ऑप्शन बताया। अब तीसरा ये है कि आप उसी का अगर कहीं आप दुख मनाते रहेंगे तो समय सबसे ज़्यादा कीमती है, समय तो बीत रहा है, समय तो रुकेगा नहीं, तो समय तो निकल ही जाएगा। एक ऑप्शन ये है कि आप अपनी तैयारी को रिज्यूम करिए, क्योंकि आपके पास एक्सपीरियंस एग्जाम निकालने का। शिक्षक भर्ती आज नहीं आ रही है, एक साल बाद आएगी, दो साल बाद आएगी। उस समय आप अपनी जो तैयारी है, जो आपने किया हुआ तैयारी है, गीता कहती है कि एक बार किया गया कर्म बिना अपना फल दिए कभी नष्ट नहीं होता। तो जो आपने जीएस की तैयारी की है, जो आपने सीडीपी की तैयारी की है, जो आपने इंग्लिश और हिंदी की तैयारी की है, वो सारी चीज़ें आपकी काम आएंगी। अगर आपके पास एक बार एग्जाम निकालने का कॉन्फिडेंस है तो यहाँ पर कंपटीशन एग्जाम में कॉन्फिडेंस बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। तो वो कॉन्फिडेंस आपके साथ रहेगा तो आप आगे के एग्जाम में बैठेंगे तो कैसे एग्जाम के प्रेशर को हैंडल करना है, कैसी चीज़ों को प्रिपरेशन करना है, वो आपके पास सारा एक्सपीरियंसेस है। तो जो नए स्टूडेंट हैं उनसे तो आप एक स्टेप ऊपर ही रहेंगे, आपके पास सिलेक्शन का एक्सपीरियंस भी है, आपके पास सिलेक्शन का कॉन्फिडेंस भी है। तो, तो या तो आप दुख मनाते रहिए इस चीज़ का, तो आपका समय बस जाएगा और कुछ नहीं होगा। ये दो ऑप्शन तो करना ही है पहले जो बताया हूँ, एक कि रिव्यू पिटीशन, दूसरा तो वो आप स्टेट गवर्नमेंट से अपनी मांग को रखेंगे। इसके साथ साथ आपको अपनी तैयारी को रिज्यूम करके रखना है, आगे जारी रखना है। अगर आप आगे तैयारी जारी नहीं रखेंगे तो आपका समय निकल जाएगा और आप जो आगे कंपटीशन कंपीट कर सकते हैं वो भी नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो ये तीन ऑप्शन मैं आपको बताना चाहता था कि इन तीन में से तीनों ऑप्शन अगर अपनाते हैं तो ज़्यादा बेहतर है। आपको जो ऑप्शन सही लगता है वो भी आप चूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये पूरी तरीके से क्योंकि आपकी गलती नहीं है इसलिए आपको रिग्रेट फील करने का बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। दुख होगा लेकिन उस दुख से लड़ने की क्षमता आपको अपने अंदर बेहतर, आपको अगर बेहतर पोजीशन पे पहुंचना है तो उस दुख से लड़ने की क्षमता आपको अंदर अपने भीतर जगानी पड़ेगी, तभी आप आगे बढ़ सकते हैं। एक जगह पे स्ट्रक होकर रह जाएंगे तो आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो जो हो गया उसको छोड़िए, अब जो आप कर सकते हैं बेहतर उसके बारे में देखिए और उसके बारे में अपनी पढ़ाई को रिज्यूम करिए और आगे अपना सिलेक्शन लीजिए। मैं यही आपको इस वीडियो के माध्यम से आज के वीडियो में बोलना चाहता था। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा सुझाव अच्छा लगा होगा। आपके पास और कोई सुझाव तो आप पिन कमेंट में आप अपने सुझाव रख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।